Hello guys, welcome to cka educational hub तो चलिए आज हम लोख जानते हैं कि हम लोग कैसे chain rule का use differentiation निकालने में कर सकते हैं कि हम लोग कब chain rule का use करते हैं differentiation निकालने में तो chain rule को समझने के लिए सबसे पहले हम एक example लेते हैं एक example y equal to 3x plus 5 तू दी पावर 3 अब इसे मुझे डिफ्रेंसियेट करना है और दी वाई अपॉन टी एक्स निकालना है यह क्या होगा मतलब मुझे एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंसियेट करना है इसे इस फंसन हम लोग जो पहला जितना सारा गिश्पा आपल देख सकते हैं क्या एक है बल customize के सब अब पैसस तो चरफ किसी फंसन में सब फंसन हो तो इस जिएन रूल योज करना होता तो इसे यूज करने के लिए हम लोग सब फंसन को कोई एक फंसन मान लेते हैं तो मैंने उसे हम लोग यू यू निकाल सकते हैं उसके रिस फैक्ट कर लोग इस य को दिफ्रेंसियेट कर सकते हैं और यहां से आप देख सकते कहटा अगर मैं du और du cancel out करूं तो यह dy by dx ही बच जाएगा तो मुझे पहले dy upon du निकालना है उसके बाए du upon dx यहां पर जैसे y equals to u3 है since y equals to u3 यहां मैं सबसे पहले differentiate करके इसे dy upon du निकाल लेता हूं तो यह d upon du of u3 तो यह simply यह form होगी है d upon dx of x to the power n इसका formula होगा n x के जागा u है तो u3-1 means 3u square ओके अब मैं du upon dx निकालता हूं तो यहां से यहां du is equal to 3x plus 5 है and u is equal to 3x plus 5 और मुझे du upon dx निकालना है तो मैं ऐसे x के respect में differentiate करता हूं हमने इस टाइप का differentiation के पहले वीडियो में सिखा था तो यह constant के साथ है तो यह constant बाहर आ बज़ जाएगा और यह d dx of x बज़ जाएगा और एक constant और किसी भी फंसन का difference से उस फंसन के रिफर्णम वन होता है मैंस यह 3 और किसी भी constant पे दी एक्स लिख सकते हैं और दी वाई अपॉन दी यू इट 3 यू स्क्वार इंटू दी यू अपन दी एक्स अभी हमने निकाला यह 3 है मिन्स यह 9 u square 9 और u का value 3 x plus 5 है तो मैं लोग इसे 3 x plus 5 का square लेख सकते हैं यह answer अब मैं इसी question को एक दूसरे method से बनाता हूँ जो कि मैं usually use कर हूँगा y equals to 3 x plus 5 upon to the power 3 इसे differentiate करके मुझे dy y dx निकालना है ठीक है तो dy upon dx मुझे निकालना है तो मैं क्या करता हूँ इसे जो मैं simply differentiate करके तो उस तरह मैं से लिख रहा हूँ 3 x plus 5 to the power q ओके अब मैं क्योंकि यह सब function है तो मैं पहले इस function का differences x के साथ ना करके इस function के respect में करता हूँ तो d of 3 x plus 5 और यह हो जाएगा 3 x plus 5 क्योंकि और इसके साथ मैं अब इसका differentiation यह जो है 3 x plus 5 यह सब function है इसका differentiation मैं x के respect में करके आप देखें कि यह और यह cancel out हो सकता है जो कि मैंने पिछले method से भी बनाया तो यही नाइन इंट्री एक्स फ्लस फ्लस फाइब स्क्राइब तो यहां पर हो जाएगा 9 3 x plus 5 स्क्राइब जो कि मैंने पिछले method से भी बनाया तो यही नाइन इंट्री एक्स फ्लस फाइब स्क्राइब आया था और इस method से भी नाइन इंट्री एक्स फ्लस फाइब स्क्राइब पर यह method जरा easy है तो मैं इस method को आगे सारे question में यूज करूंगा अब मैं एक दूसरा example लेता हूं y equals to sin of cos x square यहां भी एक यह sub function है तो मतलब इस question को differentiate करने के लिए भी मुझे chain rule यूज करना होगा तो सबसे पहले मुझे इसे यहां फिर दी वाई वाई डी एक्स निकालना है dx find out करना है तो मैं लिखता हूं dy upon dx is equal to इसे मैं x के respect में differentiate करूंगा तो sin of cos x square जैसे के मैंने पिछले example में किया कि मैंने पहले इस नहीं इस नहीं सारी यह जो सब function है इसके respect में differentiate किया था तो मैं वही यहां पर भी करूंगा d of d cos x square के respect में इस function को पहले differentiate करता हूं sin of cos x square और उसके बाद में यह यह जो function है इसे मैं यहां d of cos x square इसे मैं अब यहां पर भी एक sub function आप देख सकते हैं यह भी एक sub function है तो मैं इसे x square के respect में differentiate करूंगा और लाश्टली इस x square को मैं x के respect में differentiate करूंगा मतलब जितना sub function मुझे मिलता जाए मैं इतना बाद उसे differentiate करते जाओंगा तो यहां पर देख सकते हैं कि यह cos square यह cancel हो सकता है फिर यह और यह cancel हो के मुझे यह मिलेगा तो अब यहां पर देख सकते हैं कि यह sin of x sin of x dx d upon dx sin of x और x के जगा cos x square है तो हम लोग sin का differentiation होता cos x cos और x के जगा cos x square d of dx cos x यहां पर x के जगा x square है तो यहां पर cos का differentiation होता है minus sin of x के जगा है x square और lastly x square का differentiation x के respect x to the power n तो 2x x to the power 2-1 means 2x तो मैं इसे यह लिख सकता हूँ तो मैं इसे लिख सकता हूँ sin of x square cos cos of x square यह इसका answer अ झाल झाल यह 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 झाल झाल